हेलो एब्रीबन वेलकम टो स्टेडी एब बिटाई यीटूब चैनल पर आपका स्वागत है मैं आपके लिए यूपी पुलिस उनंचा से अर्पानसो अर्फट बाली भरती को ले करके बहुत बड़ी खुसकबरी और ब्रेकिंग न्यूए महाखुसकबरी ले करके आया हूं जो कैंडिडेट यानि यूपी पुलिस उनंचा से अर्पानसो अर्फट बाली भरती को ले करके काफी ज्यादा परेशान है रेजल्ट को ले करके रेजल्ट हमारा कब तक जारी कर दिया जाएगा और कब तक नहीं आएगा काफी अबेर्थियों के मन में सवाल बढ़ रहे सब्सक्राइगा ऐसी दोस्तों अभी अभी जारी हुई है फानले कटों मात्र इतनी रहेगी बर्दी जी समझेए कि पक्के है तो दोस्तों वीडियो को पूरा एंट तक देखना बुल्कुली भीच में स्कीम नहीं करना देखने के बाद सभी मित्रों में ज्यादा स्यादा शेयर करना है तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर दोस्तों मारे चैनल पर पहली बारे तो इस लाल करवारी बटन को आपको दवाना है क्योंकि मारे चैनल के माद्यम से आप 20 रुपे तक यहां पर यह नहीं जी सकते हैं जिसमें जीए फोन होगा टैब सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि कुछ नहीं करना होगा आपको जो भी यहां से कोशन पूछा जाएगा आपको उस कुछन का पो जबाब कमेट बॉक्स के अंदर बताना है और वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब उनको यहां पर प्राइज दिया जाता है कौन सा देख सकते हैं वीडियो की स्क्रीन पर तो दोस्तों यह रहाओ और कौसन कानपुर किस नदी के किनारे बसा है और सबसे पहले आएगा उनको भी आप पर प्राइज दिया जाएगा तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंड होने वाली है यूपी पोलिस उन सकते हैं एक न्यूज निकल के आ रही है कि यूपी पोलिस उननचा सहर 500 और फट बाली भरती का चो रिजल्ट है फाइनल यहां पर बन करके तयार हो चुका है और बहुत जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगा जो अब भीरती काफी दिनों से इंतियार कर रहे हैं क्योंक क्योंकि दोस्तों यूपी पोलिस उननचा सहर 500 और फट में रिजल्ट में जैसे जैसे तेरी होती जा रही है वैसे वैसे अब भीरतियों की धटकन भी यहां पर बढ़ती जा रही है क्योंकि दोस्तों अब्यश्ची काफी ज्यादा प्रेसान है क्या हमारा नंबर आएगा या नहीं आएगा सिविल की कटॉप कितने रहने बाली है पीसी की कटॉप कितने रहेगी हमें कितना नौर्मलाइसन मिलेगा कितना नहीं मिलेगा यह कभी जादा मन में सवाल है तो देश्तों यहां पर देख सकते हैं तीन दिनों में आएगा उनाइंचा सेर पांसो अर्फट सिपाई भरती का परडाम क्योंकि दोस्तों परडाम आपका फाइनली यहां पर बन करके तैयार हो चुका है कोई भी देरी नहीं है परडाम फाइनली बन करके तैयार है बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएगा जैसे कोई भी अपडेट आईगी हमारे चैनल के माद्यम से आपको पलपल की यहां पर मिलती रहेगी क्योंकि दोस्तों पड़ाम बन करके तैयार हो चुका है और वो चेक किया जा रहा है कि आपकी कोई भी मिस्टिक ना हो पड़ाम को गोसित करने में क्योंकि दोस्तों 42,000 हैं तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं साथ हजार के करीब ही एश्ट्रा केंडियेट हैं तो उनको भी यहां पर बाहर करना है तो दोस्तों भरती बोड उतने ही केंडियेट लेगा जितने 43,000 हैं वही केंडियेट यहां पर लिये जाएंगे कोई भी एश्ट्रा प्रमाड पत्र लगाया होगा सबसे पहले और क्योंकि जाती प्रमाड पत्र जो मांग गया था एक जुलाई एक अपरेल दो हजार अठारे के बाद का आठ दिसम्मर तक दो हजार अठारे तक का होना चाहिए बहुत से अभ्यरती ऐसे थे जिन्होंने अपना काफ्टिस फर्टिपिकेट और वीसी वाले कैंडिडेट हैं उन्होंने भारत सरकार का भी लगाया था उसके बाद उत्तर प्रदेश का भी लगाया था उसमें गलतिया थी तो बहुत सारे कैंडिड ऐसे भी होंगे जो यहां पर बाहर कर दिये जाएंगे और बहुत से कैंडिड ऐसे होंगे जिनको जनर्स रेडी के अंदर डाल दिया जाएगा और जनर्स रेडी के अंदर डाल दिया जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 185 नमबर पर यहाँ पर कटोब लगाए गई थी बिद नॉर्मलाइशन के अगर उतने नमबर यहां पर नहीं बैठेंगे तो सिंपल सी बात है कि 185 नमबर अगर जनरल में fighter नहीं कर पाते हैं और किसी अभ्यती के नमबर है यानि 182 तो सिंपल सी बात है कि वो candidate यहां पर बाहर हो जाएगा OVC वाले candidate के बात की जा रही है और दोस्तों जो जितने भी candidate होंगे बाकी सबी all shape है फिर्टम fighter बाले एक service में जितने भी candidate हैं उनका सवाल था कि हमारे quota कितना होता कोटा कुछ नहीं जितनी आपकी vacancy होती है उसे इसाब से आपको यहां पर selection ले लिया जाता है यह एक service में home guard सुचन संग्राम से नाने के मन में question थे कि हमारा quota कितना होता है जितनी आपकी vacancy दे गई हैं भर्ती बोर्ड में notification के आधार पर उतने ही बच्चे यहां पर selection ले लिए जाते हैं कोई भी extra candidate यहां पर नहीं मिलता क्योंकि पहली बात तो पड़्याप्त मात्रा में इतने एक्सपरिमिस्मेन होमगार सुतंतरता संग्राम से नाने इतने नहीं मिल पाते जो भी होते हैं सभी का selection हो जाता है ना ही आपकी मेर्टिया पर ज्यादा बढ़ने वाली है तो दोस्तों देख सकते हैं यह न्यूच क्या है राजवीर नखलव भरती बोट के अजकारियों के अनिस्वार तीन दुनों के बहितर उननचा से अर पांसो अर्फट सिपाई वा समकच पदों पर हुई सीधी भरती का पड़ाम भी घोसित कर दिया जाएगा नममर के अन्तिम सप्ता फे दिसम्मर के मद्द चैनित अब भरतीयों के दफ्ता वेजों की जाँच बा सारे दचता परिच्छा कराई जाएगी भरती का पड़ाम जनवरी के प्रथम सप्ता में अन्तिम चैन पड़ाम को होफित किये जाने की तैयारी है जल्दि होगी दरोगा भरती भी भरती बोर्ट के अपनने इच्छक के 5000 फे अधि पतों पर सिद्धी भरती का अधि आदि आप चैन हास्टी की प्रिक्रिया स्ष्ष्षह कराने के लिए कारधा की संसता की तला स्ष्ष्षू कर दे गयी है तो दोस्तों यह बेख्टी हमने हमें कमिट करके बोरड रहे थे कि सारी एक न्यूज ज़्यादा निकल गया रही है कि सिफाई भरती का रेजल्ट दो से तीन दिनों के अंदर भीतर जारी कर दिया जाएगा तो दोस्तों तैयारी यां बहुत तेजी से चल रही हैं रिजल्ट को जारी करने में कोई भी चूक नहीं होगी रिजल्ट आपका फाइनली बन करके तैयार है और बहुत जल्द ही महर लगने के बाद रिजल्ट को जारी कर दिया जाएगा तो दोस्तो हमने आपको बता दिया ये नियूज ज्यादा बारेल हो रही थी तो दोस्तों देख सकते हैं कितने बड़ी सच्चा ही है इस नियूज के अंदर दो से तीन दूनों के भीतर रिजल्ट आ जाना चाहिए नहीं तो रिजल्ट आपका हम आपके लिए डेट बटाएंगे उस डेट को ही आएगा इस चीज को आप नोट करके लिख लेना दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं फाइनल कटॉप के बारे में के फाइनल कटॉप कितनी रहने वाली है यह बहती सबसे जदा परिषान है कितनी बढ़ने वाली है क्या हमारा नंबर आएगा हमारे तो बस एक नंबर ही आश्ट्रा है हमारा तो दो नंबर ही आश्ट्रा है और हम बुलकुल बॉंडरी लान के किनारे पर खड़े हुए हैं एक या दो नंबर हमारा आश्ट्रा है तो हम अभी फिलार में भर्ती पे किलिया में अंदर हैं या नहीं या हम बाहर हो तो परेशान होने के वाली कोई भी बात जरूवत नहीं है दोस्तों अभी आप अगर एक या दो नम्बर गरेश्टरा हैं तो टेंशन लेनी कोई भी जरूवत नहीं है क्योंकि जन्रल की जो कटॉप गई है वह सब पिच्छाफी नमर बिजनों नमराइशन की घई है एक सब अगर इसके और पास अगर बन रहे हैं नमबर एक नमबर है इसमें भी और दो नमबर मान सकती इसमें भी अगर हैं और दो से नमबर इसमें हैं अगर एक या देड़ नमबर आप मान के चलिए तो आप बुलकुर अभी भार नहीं है क्योंकि दोस्तों अभी आपको यहां पर सिबिलिया पीसी में से कोई भी जौब मिल जाएगी टेंसर लेने वारी कोई जरुवत नहीं है अगर आप बुलकु हो जाएगा दोस्तों यहां पर हम बता देते हैं मेडियल की प्रक्रिया भी बहुत जल्दी शुरू होगी और भुलकुर भी निरास होने वाली कोई भी बात नहीं है और जितने भी जो एक सर्विस मेरे होमगाड होंगे वो सभी बुलकुर और स्टेटी के अंदर सेफ हैं आपका जो कोटा है वो आपका वही कोटे के हिसाब से यहां पर नमबर दिये जाएंगे भाना कटोब हमने बता दी मातर इतनी रहेगी कोई भी बढ़ने वाली नहीं है अगर बोंडर इलान के किनारे हैं तो गवड़ाने वाली कोई भी जरुद नहीं है अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो और डाउट्स हों वो हमें कमेंट बॉक्स के अंदर पूर सकते हैं रही बात रेजल्ट की तो रेजल्ट भी आपको बहुत चल्द ही देखने को मिल जाएगा क्योंकि दोस्तों रेजल्ट को लेकर कि काफी जादा परिशान है कोई भी भरती बोट की बैपसा नहीं होगी वीडियो को लाइक करना है चैनल पर पहली बारे सब्सक्राइब करना है मिटते हैं ने स्टूडियो में तब तक लिए जय हैं जय वारत बंदि मात्रम